हेलो डियर सब्सक्राइबर्स, मैं हूं आपकी दोस्त और स्वागत है आपका बेस्ट केयर ऑफ प्रेगनेंसी में। यहाँ हम बातें करते हैं प्रेगनेंसी से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम्स की, उनके सॉल्यूशंस की और साथ ही मैं भी अपने प्रेगनेंसी एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करती हूँ। फ्रेंड्स, हर वो लड़की जो प्रेग्नेंट होना चाहती हैं, जो माँ बनना चाहती हैं, वो हर एक दिन का बेसब्री से इंतज़ार करती हैं, सिर्फ वो दो पिंक लाइन देखने के लिए, जिसके देखने के बाद कंफर्म हो जाता है कि आप प्रेग्नेंट हो गई हैं और आपने सक्सेसफुली कंसीव कर लिया है। लेकिन उस दो लाइन को देखने के लिए हमें बहुत जद्दोजहद करनी पड़ती है, बहुत इंतज़ार करना पड़ता है, सब कुछ ट्राई करना पड़ता है, तब जाके वो दिन आता है। मैं अपने हर वीडियो में कोशिश करती हूँ ऐसी टिप देने की कि आप कैसे धीरे धीरे खुद समझ सकते हैं कि अब आपने प्रेगनेंसी कंसीव कर ली है, periods मिस होने से पहले ओवल्यूशन के जस्ट बाद कैसे आप कंसीव कर सकते हैं, कैसे आपको पता चला है कि पता चलेगा कि आपने कंसीव कर लिया है। उसी तरह से कैसे आप पीरियड से पहले खुद अपने शरीर में ऐसे चेंजेस देख करके और अपने वेजाइना को चेक करके पता कर सकते हैं कि आपने प्रेगनेंसी कंसीव की है या नहीं। उन्हीं वीडियो की तरह ही आज का भी एक वीडियो है जिसमें आपको पता कर सकते हैं आप कि periods के कितने सप्ताह बाद प्रेगनेंसी रुकती है। और ये वीडियो मेरे एक्सपीरियंस पे बेस्ड है, मैं अपना भी एक्सपीरियंस इसमें आपके साथ शेयर करूँगी, क्योंकि जो मैं इस इंफॉर्मेशन देती हूँ वो एब्सोल्युटली मेरे एक्सपीरियंस पे बेस्ड होती है, कुछ भी सुना सुनाया नहीं होता है। तो वीडियो बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा, ना पसंद आए तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। और अगर बेस्ट केयर ऑफ प्रेगनेंसी पे फर्स्ट टाइम व्यू कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। periods के कितने हफ्ते बाद प्रेगनेंसी रुकती है, ये सबकी अलग अलग प्रेगनेंसी होती है तो डिपेंड करता है बॉडी टू बॉडी, लेकिन जो एक मैक्सिमम एवरेज होता है मैं वो बता रही हूँ। उसके बाद मैं इसके बाद और किन लोगों में किस हफ्ते में प्रेगनेंसी रुकती है मैं वो भी बताऊँगी। तो जो एक मैक्सिमम एवरेज होता है, तो जो प्रेगनेंसी रुकने का टाइम होता है वो periods के बाद जो तीसरा हफ्ता होता है, तीसरे हफ्ते के एंड में और चौथे हफ्ते की शुरुआत जब होती है, तो ये टाइम होता है प्रेगनेंसी के रुकने का। का मतलब अगर आपने आपके बच्चा ठहर गया है, आपका गर्भ ठहर गया है, तो ये टाइम होता है जब तीसरा हफ्ता ख़त्म हो रहा होता है और चौथा हफ्ता शुरू हो रहा होता है, तो ये टाइम होता है जब आ, महिला की प्रेगनेंसी रुकती है और उसी टाइम पे symptoms आने शुरू हो जाते हैं। कुछ लोगों के periods जिनके बहुत लेट आते हैं, पैंतीस दिन की साइकिल है, चालीस दिन की साइकिल है, तो उनके केस में उनके periods मिस होने के दस दिन बाद या पंद्रह दिन बाद symptoms आने शुरू होते हैं। तो वो प्रोसीजर बहुत लंबा हो जाता है, एक सवा महीना जब उनको कंप्लीट हो जाता है उसके बाद उन्हें symptoms दिखने शुरू होते हैं। मतलब कि अगर हम हफ्ते की बात करें तो छः हफ्ते और सात हफ्ते के बीच में उनको, उनके periods के बाद जो छठा और सातवां हफ्ता होता है उस दरमियान उनको symptoms आते हैं। जिनके पीरियड साइकिल इक्कीस दिन की है, तीस पच्चीस दिन की, अट्ठाईस दिन की, तीस दिन की या फिर पैंतीस दिन की है, उनकी जो Pregnancy symptoms होते हैं वो गर्भावस्था जो होती है उनकी, जो अगर उन्होंने कंसीव कर लिया है तो वो उनके periods के बाद तीसरे से चौथे हफ्ते के बीच में आने शुरू हो जाते हैं। ये मैक्सिमम एवरेज है। सेवेंटी परसेंट जो वुमेंस हैं वो अपने पीरियड मिस होते ही वो कंसीव कर लेती हैं। थर्टी परसेंट वीमेंस को periods मिस होने से पहले ही पता चल जाता है कि वो pregnant हो गई हैं। इवन periods मिस होने के एक हफ्ते पहले ही उन्हें पता चल जाता है कि वो पीरियड pregnant हो चुकी हैं। और सेवेंटी परसेंट वुमेंस में होता है कि उनकी जब पीरियड डेट मिस हो जाती है उसके बाद उन्हें symptoms आने शुरू होते हैं। अब मैं आपके साथ एक अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगी। आ, मेरे केस में मैं उन थर्टी परसेंट वुमेंस में हूँ जिनको पीरियड मिस होने से पहले ही पता चल गया था कि वो pregnant हो गई हैं। मेरे केस में भी यही हुआ था कि मुझे अपने टाइम पर जब मेरा जब मैं pregnancy के लिए ट्राई कर रही थी तो मुझे मेरी पीरियड डेट से करीब पाँच दिन पहले ही symptoms आने शुरू हो गए थे pregnancy के, जिसमें से पहला symptoms था इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग था। उसके इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग होने के आ, तीन से चार दिन बाद ही मुझे बाकी सारे symptoms भी आने शुरू हो गए थे, जैसे कि नोज़िया है, मॉर्निंग सिकनेस है, स्मेल है, खाने पीने की चीज़ों से स्मेल आना, पैरों में भारीपन लगना, कमर में दर्द होना, थकावट होना, इस टाइप की चीज़ें जस्ट इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग के तीन से चार दिन के अंदर ही मुझे महसूस होनी शुरू हो गई थी, जिससे कि मुझे समझ में आ गया कि मैं pregnant हूँ। और ये सब मेरी पीरियड डेट मिस होने के पहले ही हो गया था, लेकिन फिर भी मैंने पीरियड डेट मिस होने तक वेट किया। मैं हड़बड़ाहट मैंने कोई नहीं की, कोई जल्दबाजी नहीं की, क्योंकि मैं अपना टेस्ट निगेटिव नहीं देखना चाहती थी जल्दबाजी के चक्कर में, इसलिए मैंने पूरा टाइम दिया। मैंने आठ दिन तक वेट किया। जब मेरे periods नहीं आए उसके बाद मैंने टेस्ट किया और फिर मेरा टेस्ट पॉजिटिव आया। तो मैं उन थर्टी परसेंट वुमेंस में थी जिन्हें पीरियड मिस होने से पहले ही पता चल गया था कि वो pregnant है। और जो सेवेंटी परसेंट वुमेंस होती हैं जिन्हें पीरियड डेट मिस होने के बाद या पीरियड डेट मिस होते ही जस्ट पता चल जाता है कि वो pregnant है। तो ये मैंने एक एवरेज आपको टाइम बताया जो कि मेरा भी एक्सपीरियंस था। मेरी जो pregnancy कंसीव हुई थी वो मेरी पीरियड मिस होने के सॉरी पीरियड डेट से तीसरे हफ्ते की एंड थी और चौथे हफ्ते का शुरुआत था जब मेरी pregnancy कंसीव हुई थी। जो मेरी पीरियड डेट थी उसके बाद जो तीसरा हफ्ता था उसके जो ख़त्म होने और चौथे हफ्ते के शुरू होने के जो बीच का टाइम था उसी टाइम पे मेरी pregnancy कंसीव हुई थी। तो ये मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ। और साथ ही ये मैं ये बता दूँ कि मेरी जो पीरियड साइकिल थी वो अट्ठाईस या तीस दिन की थी, इससे ज़्यादा की नहीं थी। तो जिनकी अट्ठाईस दिन की, तीस दिन की साइकिल है या फिर पच्चीस दिन की भी साइकिल है, उनके जो pregnancy कंसीव होने का टाइम होता है वो यही टाइम होता है। जिनकी साइकिल लंबी होती है, जिनकी साइकिल लंबी होती है उनके में पीरियड डेट से छठवें या सात सातवें हफ्ते में उनकी pregnancy कंसीव होती है, अगर उन्होंने सक्सेसफुली कंसीव कर लिया है तो। तो ये एक ज़रूरी वीडियो था जिसमें मैंने आपको आइडिया बताया है कि अगर आपका ये हफ्ता चल रहा है तो आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपकी pregnancy कंसीव कर ली है या नहीं, कौन-कौन से symptoms आते हैं वो भी मैंने आपको अपने एक्सपीरियंस के आधार पे बता दिया। अगर ये सब चीज़ें आपको दिख रही हैं तो इससे कंफर्म हो जाएगा कि आपकी pregnancy रुक गई है। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और कुछ पर्सनली जानना है तो उसके लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Pratibha double six double three. मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए bye bye, see you soon, stay happy and stay healthy.